नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों अगर आप भी चाते हैं कि भगवान गणेज जी की कृपा से आपके घर में अनधन की सदाई बरसात होती रहे तो आज की वीडियो आपके लिए है और बहुत ही खास होने वाली है आज की वीडियो में हम आपको बताएंगी कि गणेज जी को बस चड़ा देना ये एक चीज पैसा धन दौलत शौरत नाम सम्मान सुक शान्ति आदि जितना भी आप मांगोगे वे आपको बैतर गंटों में ही प्राप्त हो जाएगा दोस्तो बगवान गणेश केवल आपके दुख दर्दों को नहीं सुनते हैं बलकि आपके जीवन और कारेशेत्र में धन आने की राह में जितने भी विग्न वादाय होती हैं उन सभी को हर लेते हैं इसलिए आज की वीडियो को पूरा अंतर तक अ सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमई जीवन तो अब मैं बात करूँगा आज की वीडियो के बारे में गणेश जी को चड़ा देना बस ये एक चीज जो भी कुछ आप मागेंगे बहुत ही जल्द आपके हातों में होगा बस बगवान गणेश को चड़ा देना ये एक श्रण आपतकर देंगे दोस्तो भगवान गणेश को वीडियोsmann हरता और मंगल क्रता काइद आता है क्योंकि ये सबी दुख जनों के अपने भगत गणों के सभी प्रकार के दुखों को हर लेते हैं और उनके जीवन में सदैभ मंगल ही मंगल करते हैं तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन में मंगल हो, सभी प्रकार के व्यकिन हर लें, और आप अगर गनेश भगवान को दिल से मानते हैं, तो एक बार कमेंट बॉक्स में जय गनेश भगवान एक बार अवशे लिखें, क्योंकि दोस्तो भगवान गनेश के नाम मातर में इतनी जो भी बगवान गनेश को सरदा पूरवक पुकारता है, सुयम भगवान गनेश उसकी और खेचे आते हैं, और उसके जीवन के सभी प्रकार की समस्याओं को सुयम भर लेते हैं, दोस्तों आपको यह बताने से पहले, कि भगवान गनेश को वे कौन सी एक चीज है जो आपक को बता दें कि भगवान गणेश को तुलसी का पता और केतकी का फूल कभी भी नहीं चड़ाना चाहिए ये बेहदी असुम माना जाता है हाँ यदि आपको किसी मापुरुस ने खास ब्यक्तिगंड ने जोतिस महाराज ने यदि किसी खास प्रकार के उपाय के लिए अगर बिगनों को हरने के लिए आपको कौन सी वे चीज है तो चड़ाने चाहिए कोई एल चीज नहीं दोस्तो हम आपको आज की वीडियो में कई सारी चीज़ें बताएंगे उनमें से जो भी आपको आसानी से मिल जाए जो भी आप उपाय आसानी से कर पाएं उसे आप आसानी से ले ले और उन्में से कोई भी एक उपाए या एक चीज को आप चड़ा दें। यखीन मालिए भगवान गनेश बहुत ही जल्द परसन होंगे। दोस्तों बगवान गनेश को पान का पत्ता बहुत ही प्रिया है। अति प्रिया होने के कारण सबसे पहले पान के पत्ते के बारे ही बताते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि पान के 108 पत्तों को लेकर एक मोली में, यानि कि जो हाथ में कलावा भांते हैं, उसकी सायता से पिरो करके अगर आप माला बना लेते हैं और भगवान गनेश की मूर्ती पर चड़ा देते हैं, तो आपकी सभी जीवन की सभी समस्याय समाप्त हो जाती है, या फिर आपको लगता है कि आने वाली है, तो आप इसके लिए एक मीठे पान का वीड़ा बनवा कर लाएं और भगवान गनेश जी के मंदिर में जा करके भगवान गनेश जी को चड़ा दे, भगवान गनेश जी को मीठे पान का वीड़ा इतना पसंद है कि जो भी आप खास प्रकार की समस्या से मुक्ती पाना चाते हैं, समस्याओं को हर लेने के लिए प्रार्थना करना चाते हैं, बस बगवान गणेश को वीड़ा चड़ाते समय, एक बार वीड़े को अपने मस्तक से लगाएं, और सभी प्रकार की अपनी समस्या को बोल दें, और अपनी समस्याओं से मुक्ती पाने के लिए प्रार्तना करते हुए भगवान गणेश के चरणों में एक बार चड़ा दीजे बस एक बार आप इस उपाय को कीजिए और आपकी बस समस्या से आप मुक्त हो जाएंगे दोस्तो जब भी हमारे घर में कोई भी हवन पूजा पाट होती है तो आपने अक्सर देखा होगा कि पंदत जी महराज एक सुपारी लेकर के उसको गणेश जी के स्थान पर विराजित कर देते हैं दोस्तो सुपारी में साक्सर भगवान गणेश का वास होता है यानि कि ऐसा भी आप कह सकते हैं कि सुपारी को साक्सर भगवान गणेश जीमाना जाता है इसलिए क्योंकि भगवान गणेश को सुपारी अत्यंद प्रसंद होती है अत्यंद प्रिय होती है जैसे देख करके उसके द्वारा किया जाने वोले उपायों से वे बहुत ही जल्द परसन हो जाते हैं। तो सुपारी का प्रयोग हम इसलिए करते हैं ताकि आप अपनी सभी मनो कामनाइं पूरी कर सकें। पान के बीडे का प्रयोग कियا जाता है अपनी भिगन बादाओं को मुसीबतों को हटाने के लिए वहीजा सुपारी का सतमाल किया जाता है अपनी मनो कामनाओं को पूर्ण करने के लिए। अगर आप अपने जीवन में किसी खास लक्षे को, किसी खास चीज की इच्छा की पूर्ती करना चाहते हैं, तो आप एक जोड़ी सुपारी, यानि कि दो सुपारियों को मिला करके एक जोड़ी बनती है, उस एक जोड़ी सुपारी को भगवान गणेश को यदि आप भेंट करते हैं, तो आपकी सभी मन की दवी हुई इच्छाएं बहुत ही जल्द पूरी हो जाती हैं, दोस्तों, आपने यूट्यूब पर बहुत देखा होगा कि सुपारी बगवान गणेश को चड़ा दीजिए, आपकी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी, लेकिन किसी की नहीं होती हैं, क्योंकि उन्हें सही विदी का पता ही नहीं है, सही विदी का पता अगर आपको भी नहीं होगा, तो आपको भी ये उपाय असर नहीं करेगा, इसके लिए आपको बाजार से कच्छा सूत लेकर क्याना है, और सुपारी के उपर तब तक इसे गोल को लपेटते रहना है, तब तक कि आपकी पूरी तरह से सुपारी ढखना जाए, इसी प्रकार से दोनों सुपारी को ढख लीजिए, और उसके बाद आप एक लाल रंग के कलावे से, यानि लाल रंग के धागे से इन दोनों सुपारी को एक साथ बाढ़ दीजिए, और उसके बाद आप भगवान गनेश के चरणों में अपनी मनो कामना को बोलते हुए इसे चड़ा दीजे। इसके लिए क्या विदी करनी होगी आपको केवल अपने दोनों हातों के बीच में जिस सुपारी पर आपने कच्छा सूत वे लाल धागा लपेटा है उसे लपेट देने के बाद अपने दोनों हातों के बीच में दवा करके हाथ जोड़ लेने हैं और भगवान गनेश के सामने अपने मन ही मन में आपको अपनी मनो कामना कह दी हैं मनो कामना पून कह देने के बाद भगवान गनेश जी के चरणों में इसे चड़ा दीजे और एक देशी ग गीका दीपक भी साथ में जला दे और देश्री गीका दीपक जलाने के बाद उसमें एक छोटा सा टुकुडा कपूर का डाल दे दोस्तो जो भी आपके मनोकामना होगी तो बहुत ही शीग्र भगवान गणेश जी तक पहुचे गी और भगवान गणेश तो इतने किरपालू ह कि अपने भक्ति के दुवारा किया जाने वाले एक छोटे से उपाय से जो की निर्मल भाव से किया जाए, पूर्ण सरदा, निश्टा भाव से किया जाए, पूरा विश्वास जो भ्यक्ति रख के करता है, उसके दुवारा किया जाए, तो भगवान गडेश बहुत ही जल्द दौलत ये तो भगवान के पास स्वयमी बहुत है वे तो केवल आपके भाव के भूंके होते हैं जो कि आप अपने निर्मल भाव से अगर आपने कुछ भी दान सोरूप देते हैं तो भगवान अती जिग्र प्रसन हो जाते हैं सास्तरों में कुछ नियम बताए गए हैं यदि आप दस स्वन मुद्राइं देते हैं उसके बराबर एक पुष्प होता है और एक हजार फूलों के बराबर एक कनेर का फूल होता है और एक हजार कनेर के फूल के बराबर केवल एक पान का पत्ता होता है और एक हजार पान के पत्तों के बीडे को चड़ाने का बराबर का फ बगवान गनेश को बेल पत्र के पत्ते अवसे चड़ाएं। लेकिन कितने चड़ाने चाहिए? बगवान गनेश को बेल पत्तर के पत्ते हमेशा 1, 5, 7, 11, 21, 35, 43 इस संख्या में ही चड़ाने चाहिए। इसके अलावा कुछ और भी नियम है, जिस प्रकार से बेल पत्तर के पत्ते आपके कटे फटे या खंडित नहीं होने चाहिए, साब चुत्रे, हरे रंग के साब चुत्रे पत्तों को या आप चड़ा सकते हैं। दोस्तों हम अपनी वीडियो के अंत में हम हमेशा ही एक बहुत ही जवर्दस उपाय बताते हैं। इसलिए अब इस वीडियो का अंत होने वाला है, हम आपको एक बहुत ही जवर्दस उपाय देने वाले हैं। दोस्तो भगवान गनेश को इन सभी वस्तूओं से भी ज़्यादा पसंद है गुढ़हल का फूल, जी हां दोस्तो, अगर आप 108 गुढ़हल के फूलों को इकटा करके, एक माला बना करके भगवान गनेश जी को चड़ाते हैं, तो सभी उपाए एक तरफ और एक ये उपाए आपकी जितनी भी समस्या हो, आपकी जो भी मनोकामना हो, बस आप माला को चड़ाते वक्त, गुढ़हल की माला को चड़ाते वक्त एक बार उसे बोल दीजिए, भगवान गनेश आपके मन के निर्मल भावों से इतना अतीप्रिय हो जाते हैं, क्योंकि गुढ़हल के फूल उनके बहुत ही ज़्यादा पसंद है, अगर आप इन्हें चड़ा देते हैं, तो आपकी सभी मनोकामना बहुत ही शीगर परसन हो जाते हैं, और पूर्ण होकर के आपके जीवन में सदेव सूक सांती बनी रहती है, धन धाने से आपका घर सदेव भरा रहता है, दोस्तों आ आपको हर एक उपाय अवस्य दे सकें, दोस्तों आज की इस वीडियो में क्यावले इतना ही, कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ, तक के लिए दे में इजादे धन्यवाद, कमेंट बोक्स में लिखना ना भूले, जैश्री गनेश!